Hello and welcome you all, मैं हूँ धननजय पाकिस्तान के बलुचिस्तान प्रोविंस में एक मैसिव अटैक किया गया है जिस अटैक में कम से कम 20 लों की मौत हुई है और कुछ इतने ही लों घायल हुए है जहां तक हम बात करें पाकिस्तान के बलुचिस्तान प्रोविंस के बारे में ये खाइबर पक्तुनवा प्रोविंस के बारे में तो इन सब एरियास में इस तरीके का अटैक होना कोई नई बात नहीं है इन सब एरियास में आपको मैसिव तरीके से लो एन ओर्डर क्रैसिस दिखेगा और उसके बाद जो इनके अपने रिजिनल मुद्दे और पॉलिटिक्स है वो अलग अगर हम एक्जाक्ली मैप में देखे तो डू की वो एरिया है जहां पे अटैक किया गया और अगर हम बात करें बलुचिस्तान के बारे में तो पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा प्रोविंस है वो बलुचिस्तान है जिसमें टोटल 36 डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं लेकिन जो सबसे अनफॉर्चुनेट पार्ट है वो ये है कि बलुचिस्तान में भर-भर के मिनरल्स है लेकिन जो सबसे अधिक गरीबी देखी जाती है वो पाकिस्तान के बलुचिस्तान में ही देखी जाती है वैसे तो अगर आप honestly पूछे तो पूरा का पूरा पाकिस्तान ही आज के डेट में बैंकरप्ट हो चुका है एकसेप्ट पाकिस्तान आर्मी तो इन सब एरियाज में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इंसरजेंसी का जो न्यूज है वो बहुत ही कॉमन हो चुका है और साथ में जिनको नहीं मालूम है उनको मैं बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से एक पंजाब भारत के पास है और दूसरा पंजाब पाकिस्तान के पास है कुछ उस तरीके से ही बलुचिस्तान का भी है जहां पे एक बलुचिस्तान तो पढ़ जाता है पाकिस्तान में और दूसरा पढ़ जाता है इरान में और अगर आप बात करें तो जो बलुचिस्तान इरान में पड़ता है उसका भी कुछ ऐसे ही हाल है जैसा हाल पाकिस्तान के बलुचिस्तान का है और बहुत सालों से जो बलुचिस्तान इरान के पास है और पाकिस्तान के पास है इन पूरे एरियास के जो लोंग है वो चाहते ह कि उनका अपना एक independent देश बने जिसकों कि हर तरीके से इरान के द्वारा भी accept नहीं किया जाता है और पाकिस्तान के द्वारा भी accept नहीं किया जाता है और खास करके अगर हम पाकिस्तान बलुचिस्तान के बारे में बात करें तो यहाँ पे बहुत ही massive तरीके से government of Pakistan के दुवारा चाइना को infrastructure development करने के लिए जमीन दिया गया लेकिन वहाँ पे भी ये देखा गया कि जो रोजगार था वो यहाँ के लोगों को नहीं मिला बलकि चाइना अपने देश से ही workers को लेके आया तो यहाँ से भी क्या होता है कि जो लोग बलुजस्तान में रह रहे हैं एक तो उनके पास वैसे ही पहले से गरीबी है और उसके बाद जो भी वहाँ पे resources या minerals को exploit किया जा रहा उसमें भी उनको को हिस्सदारी नहीं मिल रही है क्योंकि पाकिस्तान की economy almost एक bankrupt economy है और ये बस चल रही है US और IMF के लोन के उपर और उसके बाद जिस तरीके से डूकी एरिया में coal mines को attack किया गया अगर आप उस attack के पूरे news को अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम पढ़ेगा कि rockets दागे गये, grenades दागे गये तो जिस भी एरिया में या देश में अगर armed groups का formation हो जाता है और उस armed groups के पास अगर किसी भी तरीके से इतना high end weapon आ जाता है तो उस एरिया का जो law and order है उसको control कर पाना खुद में एक बहुत ही बड़ा task हो जाता है और जहां तक बात किया जाए बलुचिस्तान प्रोविंस में रह रहे लोगों का तो इनका main stream पाकिस्तान में इनको accept ही नहीं किया जाता है और उसके बाद किसी भी तरीके से इनका जो एक bare minimum हक है वो भी नहीं दिया जाता है और वहीं पर बहुत सारे जो experts है उनका ये मानना है कि जिस area पे attack किया गया यानि कि डूगी area में coal mines के उपर तो यहाँ पे भी chances काफी high बनते हुए दिख रहे है कि ये सारे जो armed groups होंगे ये किसी ना किसी एक छोटे बड़े organization से connected होंगे जो किसी भी तरीके से एक जो वसूली होता है वो करने के लिए आये होंगे because of any reason वो कर नहीं पाये होंगे या negotiation अच्छे से नहीं हुआ होगा तो इनको भी अपना power दिखाना था जिस power को दिखाने के चलते ये massive attack किया गया उसके बाद अगर आप थोड़े बहुत articles भी पढ़ेंगे तब भी आपको समझ में आज जाएगा कि पाकिस्तान आज के डेट में अपने आप में कितना तूटा और बिखरा हुआ है इसी साल के ऑगस्त के महीने में एक bus के उपर attack किया गया था attack करने के पहले उस bus को रोका गया और जितने भी लोग पाकिस्तान के पंजाब से थे उनको identify किया गया और उनको बहुत ही systematic तरीके से मारा गया तो यहाँ पे जो पंजाब प्रोविंस के लोगों को मारा गया उसके पीछे का भी वज़य यही था कि पूरे के पूरे पाकिस्तान के जो भी चोटे मोटे organization या बड़े organization है वहाँ पे जो पंजाब प्रोविंस के लोग है उनका आपको dominance काफी देखने को मिलता है और साथ में जो पंजाब प्रोविंस के लोग थे उनको तो मारा ही गया लेकिन उनके साथ जो soldiers वगेरा थे उनको भी मारा गया तो कहने का मतलब है कि किसी भी तरीके से अगर बलुचिस्तान प्रोविंस में पाकिस्तान के किसी और अदर प्रोविंस के लोग वहाँ पे आते हैं तो उस चीज़ को वो किसी भी तरीके से accept नहीं करते हैं और क्योंकि जो पाकिस्तान का बलुचिस्तान प्रोविंस से उसका बॉर्डर लगता है इरान के साथ तो बहुत हद तक वहाँ पे illegal oil का smuggling भी होता है जो कि अगर किसी भी तरीके से पाकिस्तान के police या वहाँ के जो local authority होते हैं अगर वो उसको रोकना चाहते हैं या रोकते हैं तो उसको लेके भी वहाँ पे काफी massive तरीके से attack होता है क्योंकि जो लोग वहाँ पे smuggling कर रहे हैं उनका जो source of income है वो exactly smuggling करके जो पैसा आता है वही है तो अगर किसी भी तरीके से authority अगर उनका उस काम को रोकना चाहेंगे तो कभी भी कोई accept नहीं कर पाएगा क्योंकि उनके पास उसके सिवा करने के लिए और कोई काम नहीं है तो भले ये सारे attack जो हो रहे है वो पाकिस्तान में हो रहे हैं लेकिन as an Indian हमारे लिए जरूरी होता है कि हर society के जो लोग है उनको participate किया जाए और किसी भी तरीके से अगर किसी भी एक specific या दो specific areas के लोग अगर पीछे रह जाते हैं तो उनको कोशिश किया जाए main stream society का हिस्सा बनाने के लिए I hope that you like the video अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं see you in the next video have a wonderful day thank you take care good bye